Hello guys, this is Shanu Saini and this is the another vlog, but it's not all about my college. क्योंकि मैं कॉलेज नहीं गई उस दिन। एक्चुअली मैं फुल ऑन रेडी थी, शूज़ वूज़ पहन के बस निकलने ही वाली थी, तभी मैसेज आया कि यार क्लास नहीं है। अब मैं सोच रही यार मैं रेडी तो हूँ ही और शॉपिंग भी मुझे करनी थी, तो मैंने अपने सिस्टर को बोला कि यार चल थोड़ा काम वाम करते हैं घर का, फिर तैयार हो और हम चलेंगे घूमने जनपथ मार्केट। तो हम चले गए। उसमें एंटर करते ही लेफ़्ट साइड पर शॉप थी इयररिंग्स की, और वहाँ पे इयररिंग्स का बहुत अच्छा कलेक्शन था। मतलब एथनिक वियर के लिए आपको जो भी ज्वेलरी चाहिए होती है बहुत सही थी। ऑक्सीडाइज ज्वेलरी थी, इयररिंग्स थे, चोकर्स थे, बैग्स थे, वेस्टर्न वियर के लिए भी थे, ट्रेडिशनल वियर के लिए भी थे, मतलब सब कुछ था वहाँ पे। बट ये है ना कि हमें एकदम से हम फर्स्ट शॉप पे जाके सारा नहीं ले लेते, तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा हमने वहाँ से मतलब बहुत ही कम शॉपिंग करी उधर से। हमने कहा चलो थोड़ा आगे जाके देखते हैं, बैग्स भी काफ़ी सही थे। फिर थोड़ा आगे जाके हमें मिले वहाँ पर बैग्स जो कि थे क्लोथ बैग्स थे, और बहुत सही डिज़ाइन था उनका, बहुत सही था, काफ़ी अलग अलग कलर के भी थे। और एक बैग मैंने यहाँ से ले भी लिया था। फिर ये है डोर मैट जो हैंडमेड ही थे, बहुत सही डिज़ाइन था इनका, बहुत सही प्रिंट था, काफ़ी अच्छा, मतलब अच्छा आ, आ, सब कुछ था यहाँ पर। फिर आगे हमने और ज़रा देखा क्योंकि लेफ़्ट साइड की लेन में काफ़ी सारे ट्रेडिशनल में और एथनिक में ये सब दिख रहे थे, सूट्स भी थे बट वो हमें लेने नहीं थे, तो हमने ये सब लिए। बट एक्चुअली हम ना मोस्टली विंटर के लिए शॉपिंग करने गए थे, तो वो यहाँ पर थी नहीं, तो हमने सोचा यार यहाँ पे तो हम गलत ही आ गए क्योंकि यहाँ पे मोस्टली ट्रेडिशनल है, तो हमने सोचा कि यहाँ नहीं आना चाहिए था, तो हमने दोबारा मेट्रो ली एंड then हम गए सरोजनी मार्केट। और सरोजनी मार्केट का तो पता ही यार क्राउड कितना होता है, तो वहाँ पे ऐसे लग ही जाता है कि हाँ कि आप शॉपिंग करने ही आए हो, तो इतना ज़्यादा वहाँ तो क्राउड था ही, सही में वैसे बहुत ज़्यादा ही क्राउड था, इतना भी नहीं चाहिए था। तो वहाँ पर फिर ये विंटर कलेक्शन तो देख लो आप, मतलब काफ़ी अच्छी अच्छी विंटर कलेक्शन आ रखी थी, जो जो हमें चाहिए था अपने अकॉर्डिंगली हमने ले लिया, ज़्यादा भी नहीं लिया और कम भी लिया, मतलब लिमिटेड हमें जितना चाहिए था उतना ले लिया था। अभी तो दिन ही हो रहा है बट हाँ धीरे धीरे फिर रात हो गई थी। और इयररिंग्स का कलेक्शन बहुत अच्छा था, ये हैंडमेड था, बहुत सही, मतलब ये वाला मैंने लिया नहीं बट हाँ बार बार देख के फैसिनेट इतनी हो रही थी ना कि हाँ यार मतलब बहुत मन कर रहा था इन्हें लेने का। थोड़ा बहुत दूसरी इयररिंग्स जो मेरे को रिक्वायर्ड थे वो मैंने लिए। फिर यहाँ पे बॉटल थी, बॉटल लिया, फिर कुछ खा भी लिया और बाद में फिर मैंने बुक्स ली और then हम चले गए। देखो रात तो हो गया, सो बाय।